मॉर्निंग क्लास फिफ्थ आज हम पढ़ रहे हैं subject English grammar. Today we will start the new chapter chapter number two sentences phrases and clauses ठीक है? इसमें आप सेंटेंस के बारे में फ्रेज के बारे में और क्लोज के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले आपका द सेंटेंस सेंटेंस क्या है? A sentence is a group of words that makes complete sense वाक्य शब्दों का एक समूह है मतलब कई सारे वर्ड से मिलकर बनता है और जिनका कि एक पूर्ण अर्थ निकलता है। हमेशा सेंटेंस में एक तो सब्जेक्ट होता है और एक प्रेडिकेट होता है, ठीक है, जो कि उसके मतलब को पूरा करते हैं। जैसे ये देखिए, remember that a predicate may be made up of only a verb. Predicate वाला हिस्सा होता है जहाँ से वर्ब, वर्ब के साथ ही जुड़ा हुआ होता है। जैसे the lion is the king of jungle, तो इसमें वर्ब क्या है, इज, तो इसके साथ का ये जो पूरा पार्ट है ये आपका क्या हो गया, प्रेडिकेट। इसमें सब्जेक्ट क्या है, द लॉयन। सब्जेक्ट होता है जिसके बारे में बात की जाती है। इसमें किसके बारे में बता रहे हैं हम, लॉयन के बारे में, कि लॉयन जो है वो जंगल का राजा है। तो जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, लॉयन आपका सब्जेक्ट, और उस सब्जेक्ट के बारे में आप क्या बात कर रहे हैं वो हिस्सा, वो पार्ट आपका होता है predicate. Sagar was reading a book of story. Sagar कहानियों की किताब पढ़ रहा था, तो जिसमें सागर है वो क्या है आपका सब्जेक्ट, और ये बाकी का पार्ट क्या है आपका प्रेडिकेट, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका द फ्रेज. अब इस सेंटेंस को देखिए, they contain smaller group of word. Phrase भी एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, लेकिन छोटा, छोटे शब्दों का एक समूह होता है, none of which contains a subject and a predicate, और इसका कोई भी सब्जेक्ट और प्रेडिकेट नहीं होता है। जैसे देखिए द जंगल है ना, ये दो वर्ड्स हमने लिख दिए, इनका मीनिंग तो बन रहा है कि जंगल, एट सनसेट, ऑफ स्टोरीज, तो ये सब वर्ड्स क्या हैं, ये आपके फ्रेज होते हैं, ये छोटा समूह होता है वर्ड्स का, ठीक है। थर्ड है द क्लोज. क्लोज देखिए क्या है, द, यहाँ दो सेंटेंस लिखे हैं, the king sat on a throne और the throne was made of gold. जो किंग था, राजा, वो किस पर बैठा, गद्दी पर, और वो गद्दी सोने की बनी हुई थी, ठीक है। दो सेंटेंस उन्होंने बोले, हम इसको मिलाकर भी बोल सकते हैं। इसमें क्या है, सब्जेक्ट किंग है क्योंकि किंग के बारे में बात हो रही है, और प्रेडिकेट क्या है, सेट ऑन अ थ्रोन। और इस वाले सब्जेक्ट में, इस वाले सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, द थ्रोन, और प्रेडिकेट क्या है, वाज मेड ऑफ गोल्ड। अब देखिए हमने इन दोनों सेंटेंसेस को मिला के एक सेंटेंस बना दिया। वो क्या है, the king sat on a throne and throne was made of gold. जो राजा, राजा गद्दी पर बैठा और वो गद्दी सोने की बनी हुई थी, ठीक है। तो हमने एक सेंटेंस बना दिया। तो अब हम क्या करेंगे, इन सेंटेंसेस को हम सेंटेंस ना बोल के क्या बोल देंगे, क्लोज। मतलब क्लोज में हम क्या करते हैं, जो बड़ा सेंटेंस होता है उसको कंबाइन करके एक सेंटेंस बना देते हैं। देखिए जैसे ये लिखा है, the party will be held when the sun sets.
तो इसमें क्या है? दो आपस में जुड़े हुए हैं, इनको हम अलग करके भी लिख सकते हैं। क्या? एक तो कि पार्टी होगी, और कब होगी? जब सनसेट होगा, मतलब जब सूरज छिप जाएगा। तो हमने इन दोनों सेंटेंस को क्या करा? एक बना दिया। The party will be held when the sunsets. तो अब इस, हम इसको क्या बोलेंगे? क्लोज। ठीक है, इस तरीके से ये आपके और एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, जब आपके पास बुक होगी आप इन्हें और अच्छे से पढ़िएगा। और अभी अब हम इनकी एक एक्सरसाइज करते हैं और आप उससे पहले ये लिखेंगे। आपको सेंटेंस की डेफिनेशन लिखनी है और काइंड्स ऑफ सेंटेंस लिखने हैं। सेंटेंसेस के फोर काइंड्स होते हैं, असर्टिव, इंटेरोगेटिव, इम्पेरेटिव और एक्सक्लामेटरी। ठीक है, पार्ट्स अलग चीज़ है और काइंड्स अलग चीज़ है। पार्ट्स दो हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, और काइंड्स फोर हैं, असर्टिव, इंटेरोगेटिव, इम्पेरेटिव और एक्सक्लामेटरी। देखिए इसके फिर tick the right option. A sentence is a group of word that makes complete sense. There are dash kinds of sentence. Sentences के कितने काइंड्स हैं? Four. Okay, who told a lie, किसने झूठ बोला? इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जिन सेंटेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपके इंटेरोगेटिव सेंटेंस होते हैं। ठीक है, तो ये आपको करने हैं। पहले आप डेफिनेशन लिखेंगे, name of kinds of sentence, और उसके बाद tick the right option. Okay, good bye.